हालो स्टुदेंट्स वेल्कम पू दिस चैनल आम यूर मैक्स डिजयर तुर्य हम क्लास नाइंट मैक्स आपका रैशनल रैशनल नंबर्स एक्ससाइज वन ने क्वेश्चन एट को यहां पर सॉल्व करेंगे ठीक है आप प्रिविएस वीडियो उसको वॉच के लिए ताकि आपको समझ में आ सके एक्ससाइज ठीक है सुग्वेश्चन एट यहां पर है आपको इंसर्ट एट रैशनल नंबर्स बेट्वीन वन पॉइंट एड रैशनल नंबर्स इनके बिट्वीन में एट रैशनल नंबर्स को क्या करना है एंसर्ट करना है ठीक है एट रैशनल नंबर्स तो यह आपको हम इंसर्ट करतेंगे एट रैशनल नंबर्स ठीक है बहुत ही simple है मैंने आपको बताया है सबसे पहले हम यह check करेंगे कौन आपका small है और कौन आपका bigger है So here 1.8 is less than 3.6 1.8 जो है आपका वो small है 3.6 है और हमें 8 rational numbers insert करने हैं इन दोनों के between में सबसे पहले हमें t find करना है t, t equals to y minus x by n plus 1 d हम find कर लेंगे तो सारे rational number find करना बहुत इसी हो जाएगा ठीक है सो हम यहापकी क्या करेंगे let x equals to 1.8 and y equals to 3.6 तो insert 8 rational आइन पैस बे तुट करेंगे सेखेजे बहुत करेंगे अडले और फोले रिफ्ट्र करेंगे आक है कि अटा है अटा ही जले तो यह न इक समीं membership करेंगे 폭 ini हम इसaaaa paper कर안 कररेंगे Samsung ABOUTArt sig D की वाल्यू फो फांट का देंगे ठेक है So D equals to Y minus X by N plus 1 Y की वाल्यू है आपके पास 3.6 minus X की वाल्यू है 1.8 1.8 Divide N plus 1 होता है यानि की N की वाल्यू है 8 plus 1 यानि की this is your 9 ठेक है अभी देखिए हम 3.6 से 1.8 को अगर सब्स्ट्रैक कर देंगे यहां पर देखिए 3.6 से हमें 1.8 को क्या करना है माइनस कर देना है अभी देखिए करेंगे तो यह 16 8 माइनस हो जाएगा तो 8 Right एंड एक सेकंड यह यहां पर हो जाएगा आपका 1 कहरे गया था है यहां पर 2 से 1 then 1 1.8 यहां पर आजाएगा आपका ठीक है 1.8 So this is your 1.8 divided by 8 plus 1 9 ठीक है तो अगर हम point यहां से remove करेंगे तो 10 आजाएगा तो यह आपका आगया 18 by 9 into 10 9 बंजा 9, 9 बंजा 18 so here d की value आपकी आगई 2 by 10 point remove कर देंगे यहां से बतलब 10 को हम अगर तो यह हो जाएगा 0.2 आपकी जो d की value आई है वह है 0.2 this is your d ठीक है d की value हमने find कर दी है अभी rational number point करना बहुत easy हो गया क्यों? because अगर हमारे पास d है तो first rational number हमारा होगा x plus d x की value है आपके पास 1.8 and d की value है आपके पास 0.2 both को add करेंगे तो यह आपका हो जाएगा add करके देख लिए 1.8 and 0.2 तो दुनों को add करतेंगे आप plus यहां पर देखे 8 plus 2 यानि कि 10 0 हो जाएगा carry 1 और 1 और 1 2, 2.0 it means this is your 2 चाहे तो आप 2.0 लिख सिप्पे हैं बट हमारा अगर 2 है तो हम 2 लिखेंगे first rational number आगे second rational number find करने के लिए हम क्या करेंगे x plus 2D कर देंगे so x की value है 1.8 plus 2 into 0.2 तो यह 1.8 plus 0.6 हो जाएगा अगर इसे calculate करेंगे तो 2.4 आजाएगा आपका now fourth rational number x plus 4D it means x की value है 1.8 plus 4 into 0.2 1.8 plus 0.8 हो जाएगा यहां पर यह 2.6 हो जाएगा आपका add करके 2.6 x x plus 5 d 1.8 plus 5 into 0.2 equals to 1.8 5 to the 10 हो जाएगा तेक है it means 1 हो जाएगा आपका यहां पर तो plus 5 to the 10 1 1 तेक है यहां यहां की 10.1.0 something add करिए यह 2.8 आजाएगा आपका right 2.8 now x plus 6 d x की value 1.8 plus 5 sorry 6 into d की value 0.2 6 to the 12 यहां की 1.2 1.8 plus 1.2 both को add करेंगे तो यह आपका 3 आजाएगा 3 आजाएगा now x plus 70 it means 1.8 x plus 7 into 0.2 it means 1.8 plus 7 to the 14 1.4 3.2 यह आपका 3.2 आजाएगा now last x plus 8 d x की value 1.8 plus 8 into 0.2 it means 1.8 plus 8 to the 16 1.6 3.4 4 आजाएगा यहां पे आपका ठीक है इसी टाइप में आप calculate करनी सेगा अगर आप भी calculation पास नहीं है तो side में आप addition करनी सेगा ठीक है so hence the required rational numbers are hence the required rational numbers are 2, 2.2, 2.4 2.6 2.8 3 3.2 3.4 ठीक है this is your rational numbers between 1.8 and 3.6 ठीक है I hope आपको exercise 1 equation number 8 बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा फिर भी अगर आपको कोई भी doubt है तेना comment box में comment करके मुचसे ask कर सकते हैं ठीक है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तेन प्लीज चैनल को subscribe करें and bell icon को press करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले notification सबसे पहले मिल सके हैं thank you